जी हाँ दोस्त, आज हम लोग मैथ के आठ से नौ ऐसे टॉपिक करने वाले हैं जो एग्जाम में बार बार पूछा जाता है। उस टॉपिक को हम लोग ट्रिक ट्रिक के माध्यम से करेंगे। बार बार रिपीटेड क्वेश्चन जो एग्जाम में है, अलग अलग टॉपिक रहेगा, अलग अलग क्वेश्चन रहेगा, जो एग्जाम से रिलेटेड रहेगा बस उसी उसी टाइप का क्वेश्चन आपको इस वीडियो मिलेगा, उसके अलावा एक्स्ट्रा कुछ नहीं मिलेगा। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। पहले इस टाइप का क्वेश्चन देखते हैं। आपको देखने को एग्जाम में ये क्वेश्चन जरूर मिलता है। रूट जैसे रूट फाइव की जगह कुछ भी नंबर हो सकता है, ऐसे कहते हैं रूट के अंदर रूट, फिर रूट के अंदर रूट, रूट के अंदर रूट, उसके अंदर संख्या रहेगा और dot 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 infinity तक जाएगा। ठीक, इस टाइप का क्वेश्चन एक ये है। दूसरा क्वेश्चन आपका है रूट फाइव, रूट फाइव के अंदर रूट फाइव, रूट फाइव, मतलब रूट के अंदर रूट रहेगा और संख्या रहेगा और ये आपको यहाँ पे स्टॉप है। तो आप लोग बोलिएगा ये क्वेश्चन और ये क्वेश्चन एक है, एक नहीं है, ये अलग क्वेश्चन है, ये अलग क्वेश्चन है। ठीक, इसको अलग तरीके से सोल्व किया जाता है, इसको अलग तरीके से सोल्व किया जाता है। ये कन्फ्यूजन आपको बिल्कुल दिमाग में नहीं रखना है। सबसे पहले हम बताते हैं इसको ऊपर वाले को सॉल्व करने के लिए। जब कोई संख्या रूट के अंदर रूट रहता है, रूट के अंदर रूट रहता है और इन्फिनिटी तक जाता है, तो उसका जो एक संख्या होता है वही उसका मान होता है। तो इसका आंसर जो होगा जाएगा दोस्त आपको रूट के अंदर कितना है, पाँच, पाँच ही इसका आंसर हो जाएगा। समझ गए। और ये वाला क्वेश्चन जो है इसको आपको सॉल्व करना पड़ेगा। कैसे सॉल्व करना पड़ेगा, तो इसके लिए आपको फार्मूला है। फार्मूला क्या है, आपको x के power two n minus one by two n, ये इसका फार्मूला है। ये फार्मूला पे ये क्वेश्चन सोल्व होगा। x की जगह पे दोस्तों क्या होगा, ये पाँच जो है ये पाँच होगा। x की जगह पे जो है ये वाला पाँच होगा, पाँच टू और n मतलब कितना कितना टर्म है, तो इसमें टर्म कितना है, एक दो तीन चार, तो टू एन यानी कि two into four minus one divide by two n, संख्या के चार कितने टर्म है, चार है, इंटू चार। एक्स की जगह पर ये पाँच था, पाँच ले लेना, ठीक। इसको सोल्व करना है, सोल्व करेंगे कितना होगा, टू इंटू फोर टू के पावर, सॉरी टू के पावर फोर होता है, सॉरी मल्टीप्लाई में नहीं होता है, टू का पावर फोर होता है, टू एन मतलब टू के पावर फोर, टू के पावर फोर होता है आपको सोलह माइनस वन डिवाइड बाय सोलह, तो ये पाँच का पावर सोलह में से एक गया तो आपको पंद्रह और ये नीचे सोलह, ये आपका आंसर हो जाएगा। इसी तरह से और क्वेश्चन हम देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपको ये है, root seven root seven root seven आपको तीन टर्म तक है। तो इस टाइप का क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए आपको फॉर्मूला हम बताए हैं, एक्स के power two n minus one by two n, है ना, एक्स के पावर टू एन, है ना, by minus one by two n. X का वैल्यू बताए थे, एक्स का वैल्यू होगा सेवन और टू एन का वैल्यू वहाँ पे कितना टर्म है, एक टर्म, दो टर्म, तीन टर्म, तीन टर्म है, तो थ्री माइनस वन बाय आपको हो जाएगा टू के पावर थ्री। इसको सॉल्व करेंगे दोस्त, तो इसको सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा, सेवन तो रहेगा ही, टू के पावर थ्री यानी कि आठ होगा माइनस वन डिवाइड बाय एट, यानी कि सेवन के पावर सेवन डिवाइड बाय एट, ये इसका आंसर हो जाएगा। तो इस टाइप का क्वेश्चन आपको एग्जाम में ज़रूर देखने को मिलता है और इस ट्रिक से सॉल्व करेंगे। एक दो क्वेश्चन इसका और ले लेते हैं, फिर नेक्स्ट टॉपिक की तरफ चलेंगे। ये क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा root nine root nine root nine root nine ऐसे करके फाइव टर्म तक है। तो आपको फॉर्मूला सिर्फ एक ही फॉर्मूला है, उसी से आपको ये सारे रूट वाला क्वेश्चन बन जाएगा। हम उम्मीद करते हैं जो आपको क्वेश्चन समझ में आ गया। एक्स के जगह पे क्या लेंगे, नाइन लेंगे, टू रहेगा और एन के जगह पे कितना टर्म होता है, जितना टर्म होता है तीन चार पाँच, पाँच टर्म है, टू के power five minus one by two के पावर फाइव, ये होगा, ये हो जाएगा, है ना। तो नाइन टू के पावर फाइव कितना होता है, टू के पावर फाइव हो जाएगा आपको बत्तीस, कितना हो जाएगा बत्तीस माइनस वन बाय बत्तीस, तो ये हो जाएगा बत्तीस में से एक गया तो थर्टी वन यानी कि इकतीस डिवाइड बाय बत्तीस, ये आपका आंसर हो जाएगा। हम उम्मीद करते हैं ये क्वेश्चन आपको समझ में आ रहा होगा। आपके लिए एक क्वेश्चन दे देते हैं, यदि समझ में आ गया है तो आप कमेंट करके हमको इसका आंसर बताइएगा। आशा करते हैं कि आप इसका आंसर ज़रूर बताएंगे। ये क्वेश्चन है, है ना, इसका आप कमेंट बॉक्स में आंसर बताइएगा। और हम बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक के तरफ। जी हाँ दोस्त, एक क्वेश्चन अभी हम ख़त्म किए, एक एक पैटर्न वाला जो रूट के अंदर रूट था, और हम नया टॉपिक लेके आए हैं रेकरिंग वाला। रेकरिंग वाला क्वेश्चन आपको एग्जाम में ज़रूर मिलेगा और एक से दो क्वेश्चन देखने का हर एक चीज़ के एग्जाम में मिलेगा। एसएससी के कोई भी एग्जाम रहे, रेलवे का एग्जाम रहे, आपको देखने को जरूर मिलेगा इस टाइप का क्वेश्चन। तो हम आज रेकरिंग वाला क्वेश्चन भी सॉल्व करेंगे। रेकरिंग वाला क्वेश्चन क्या होता है, जैसे मान के चलो पॉइंट है, पॉइंट के ऊपर कुछ बाद कोई संख्या लिखा है, ऊपर से एक बार लगा हुआ है ना, एक लाइन लगा हुआ है, यानी कि इसी को रेकरिंग बोलते हैं। जो ऊपर में एक बार लगा हुआ है, लाइन लगा हुआ है, इसी को क्या बोलते हैं दोस्तों, रेकरिंग बोलते हैं। इस टाइप को क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको बताते हैं कैसे सॉल्व किया जाता है। तो आपको क्या करना है, इस टाइप का क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, ये कितना है लिखा पॉइंट के बाद थर्टी सिक्स लिखा है ना, तो थर्टी सिक्स लिख लेना। थर्टी सिक्स लिखने के बाद जितने संख्या पे रेकरिंग है उतने नौ, जैसे एक तीन पे है, तीन पे है तो ये तीन की जगह पे एक नौ, छः पे भी रेकरिंग है तो उसके जगह पे एक नौ। तो ये आपका यहाँ पे आपका आंसर हो गया बस। और आपको देखना है एग्जाम में यदि ऑप्शन जो है इस प्रकार दिया है बड़े बड़े टर्म में छत्तीस बाय निन्यानवे में, तो आपको सीधा छत्तीस बाय निन्यानवे कर देना है। यदि एग्जाम में इस टाइप का आंसर नहीं दिया है तो आपको उसको कट कर देना है। जैसे बारह तिया छत्तीस और तैंतीस तिया निन्यानवे, और इसको चार से काटेंगे, चार तिया बारह और ग्यारह तिया तैंतीस, तो ये चार बाय ग्यारह इसका आंसर होगा। और आंसर इसका ये भी हो सकता है, ये भी है आंसर ही है, लेकिन आपको ऑप्शन देखना है। यदि छोटा टर्म में दिया है तो आपको इसको काट लेना है, नहीं छोटा टर्म में देना है तो इस इसी तरह से इसको छोड़ देना है। तो ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया। और दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, जैसे ये पच्चीस वाला, ये क्या बोलते हैं, पॉइंट के बाद कितना दो अंकों पे रेकरिंग है, तो सबसे पहले पच्चीस लिख लेते हैं, जो ऊपर में है उसको आराम से लिख लेना है। कितने अंक पे रेकरिंग है, दो अंक पे, ये निन्यानवे करते हैं, तो पच्चीस बाई निन्यानवे आपका ये आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये देखना है, ये क्वेश्चन है तीन सौ पच्चीस, तो तीन सौ पच्चीस तो पहले आपको लिख लेना है, ठीक, तीन सौ पच्चीस आपको लिख लेना है। उसके बाद क्या करना है, कितने अंक पे रेकरिंग है, दो अंक पे, निन्यानवे, टू और फाइव पे रेकरिंग है ना, उसके जगह पे दो नौ लिख लिए। उसके बाद देखना है आपको किसी संख्या, किस संख्या ऐसा है, कौन सा संख्या ऐसा है जिस पे रेकरिंग नहीं है। तो आप ध्यान से देखिएगा, जो थ्री है, थ्री के ऊपर में कोई बार नहीं लगा है, इस पे ऊपर कोई रेकरिंग नहीं है। तो क्या करेंगे, इसको थ्री के ऊपर कोई रेकरिंग नहीं है तो इसके जगह पे एक जीरो डालेंगे नीचे में, और जीरो भी इधर साइड, पीछे नहीं, इधर आगे है ना, तो ये नौ सौ नब्बे हो गया। और ऊपर में क्या लिखना है, ऊपर में लिखने के लिए बता देते हैं, ऊपर में माइनस करना है, जो संख्या पे रेकरिंग नहीं है उस संख्या को माइनस कर देंगे। समझ में आ, आ गया होगा आशा करते हैं। तो तीन सौ पच्चीस में से तीन माइनस करेंगे तो तीन सौ बाईस हो जाएगा, ठीक, और नीचे नौ सौ नब्बे हो जाएगा। यही आपका आंसर हो गया। चाहे तो आप काट करके भी आंसर इसका कम कर सकते हैं ना। इसी तरह से हम और क्वेश्चन देख लेते हैं। जैसे मान के चलो एग्जाम्पल ले रहे हैं हम पॉइंट छः दो चार, ठीक, इस पे दो संख्या पे रेकरिंग लगा दे रहे हैं, ठीक। आपको ये सोल्व करने के लिए बोला जाए तो कैसे सोल्व करिएगा, छः सौ चौबीस तो लिख लेना है, नीचे में दो संख्या पे रेकरिंग है तो निन्यानवे लिख लेना है, एक संख्या पे रेकरिंग नहीं है तो उसके जगह पे जीरो लिख लेना है। ऊपर क्या करना है, जिस संख्या पे रेकरिंग नहीं है उस संख्या को यहाँ पे ऊपर से माइनस कर देना है। तो 624 में से आपको जो क्या बोलते हैं छः माइनस करेंगे तो हो जाएगा आपको 618 और नीचे हो जाएगा 990। आप चाहे तो इसको काट सकते हैं या तो ऐसे आंसर छोड़ सकते हैं, ये आपका आंसर हो गया।
अब थोड़ा इस प्रकार देख ले, ले, ले चार अंक का संख्या है जिसमें दो में रेकरिंग है, दो पे रेकरिंग नहीं है, तो इस टाइप का कैसे सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जो बारह सौ चौंतीस है इसको सेम टू सेम लिख लेना है। नीचे दो गो संख्या है, दो गो संख्या पे रेकरिंग नहीं है, तो उसको क्या करना है, आपको निन्यानवे उसकी जगह पे लिख लेना है। और उसके बाद दो संख्या पे रेकरिंग नहीं है तो दो गो जीरो आगे रख लेना है, और जो संख्या पे रेकरिंग नहीं रहता उसी को माइनस कर देना रहता है, ऊपर में हम बता दिए थे। इसको माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा बारह बाईस, है ना, ये हो गया। उसके बाद नीचे कितना हो गया, निन्यानवे डबल जीरो, ये आपका आंसर होगा। चाहे तो आप इसको काट काट सकते हैं, नहीं तो इतना भी आंसर छोड़ सकते हैं। ये नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पॉइंट फाइव, इसके बाद चार संख्या है जिस पे रेकरिंग लगा है, तो आपको क्या करना है, ये पूरे के पूरे लिख देना है, पूरे पूरे लिख दिए। उसके बाद क्या गो संख्या पे रेकरिंग है, चार गो संख्या पे, तो चार गो नौ लिख दिए। उसके बाद कौन सी संख्या पे रेकरिंग नहीं है उसके जगह पे जीरो लिख दिए। ये मैं जिस पे रेकरिंग नहीं है उसको माइनस कर दिया, तो ये हो गया five five six six two, ये nine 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 zero, ये आंसर हो गया आपका। अब हम देखते हैं रेकरिंग में ही एक पॉइंट के इस साइड वाला सब प्रकार का क्वेश्चन कर लिए। डबल संख्या पे रेकरिंग, एक संख्या छोड़ के रेकरिंग, एक संख्या छोड़ के दो संख्या पे छोड़ के रेकरिंग, फिर ये पांच संख्या, पांच नंबर का संख्या, ये सब इस टाइप का देख लिए हैं। ये आपको इस टाइप का कंसेप्ट दिमाग में रखना है, यही पूछा जाता है। और इसका आप पॉइंट के इस साइड वाला क्वेश्चन एक देख लेते हैं, एक दो क्वेश्चन आपको वो भी समझा देते हैं। जैसे ये है वन पॉइंट टू फाइव, क्या है वन पॉइंट टू फाइव, इस पे रेकरिंग है टू फाइव पे, तो आपको सोल्व करने के लिए बोला जा रहा है। कैसे सोल्व करिएगा इस क्वेश्चन को? ये क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए आपको सबसे पहले अलग करना है। ये जो वन है इसको अलग लिखना है, प्लस में लिखना है, जीरो पॉइंट टू फाइव के ऊपर रेकरिंग, ये तो पता है आपको। इसको ऐसे लिख सकते हैं वन प्लस टू, जिस पे रेकरिंग है उसको सीधे सीधे लिख देंगे, और डबल डबल दो संख्या पे रेकरिंग है तो निन्यानवे लिख दिए, ऐसे लिख देंगे। इसको ऐसे लिखेंगे तो इसको जो है ऐसे कर सकते हैं, एक को निन्यानवे से गुना करेंगे कितना होगा, निन्यानवे होगा, और उसमें पच्चीस जोड़ेंगे तो हो जाएगा एक सौ चौबीस, और ये निन्यानवे, बस हो गया आपका क्वेश्चन। इसी तरह का क्वेश्चन ऐसे सॉल्व कर सकते हैं।
इसी में एक क्वेश्चन और देख लेते हैं, जैसे वन पॉइंट सिक्स फाइव के ऊपर एक रिंग, ठीक। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे? इसको सॉल्व करने के लिए अभी जो बताए, इसको वन को अलग कर लेना है, पॉइंट सिक्स फाइव के को अलग कर लेना है। तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, one plus point six five को सिक्स फाइव पूरे लिख देंगे और निन्यानवे लिख देंगे, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा निन्यानवे और ये हो गया एक सौ चौंसठ और एक सौ चौंसठ हो गया और क्या बोलते हैं डिवाइड बाय निन्यानवे, ये आपका आंसर हो गया। रेकरिंग वाला क्वेश्चन हम उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा। अब इससे आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। ये आज इस वीडियो का तीसरा क्वेश्चन है, तीसरा क्वेश्चन मतलब तीसरा टॉपिक का क्वेश्चन है। तो ये टॉपिक स्टार्ट करते हैं, रूट के ऊपर रूट, रूट के ऊपर रूट, रूट के ऊपर रूट, रूट के ऊपर रूट, ऐसे रहता है, ठीक। और ये इन्फिनिटी तक जाता है, उसका कुछ वैल्यू दे दिया जाता है, जैसे वैल्यू दिया हुआ वन, वन बाय टू, और आपसे पूछा जा रहा है ये जो x का मान होगा ये क्या होगा, x इक्वल टू what, यानी कि x का मान क्या होगा। इस टाइप का क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलता है। अक्सर कैंडिडेट या तो गलती कर देते हैं या तो क्वेश्चन छोड़ के आ जाते हैं। तो आज के बाद आप नहीं तो गलती करिएगा, नहीं तो क्वेश्चन छोड़ के आइएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं, ये क्वेश्चन आपको सिखाते हैं कैसे सीखना है। जैसे रूट के ऊपर एक्स, रूट एक्स, फिर उसके ऊपर पावर एक्स, रूट एक्स, ऐसे ऐसे आपको पावर में दिया गया। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जो रूट एक्स है उसको लिख लेना है। आपको पता होना चाहिए रूट एक्स का मतलब होता है one by two, one by two आपको पता होना चाहिए, इसका मतलब होता है। तो ये रूट एक्स लिखा है तो इसके जगह पे वन बाय टू लिख दिए, सही है। और ये पूरा का पूरा का वैल्यू दिया हुआ है वन बाय टू, तो वन बाय टू हम लिख दिए, ठीक। अब क्या करना है, रूट एक्स का वैल्यू बताए थे वन बाय टू होता है, तो ये वन बाय टू और ये वन बाय टू, तो एक्स की power one by four, two two कितना होगा, इस, इस रूट के जगह पे वन बाय टू लिए, और ये वन बाय टू पहले से था इस वाला का जगह पे, तो वन बाय टू और वन बाय टू ये कितना हो जाएगा, वन बाय फोर हो जाएगा, इक्वल टू आपको जो इसका संख्या है ये वन बाय टू ले लिए, ठीक, इसका जो मान दिया होगा। इस तरह से यहाँ से जो x का वैल्यू निकालेंगे तो x इक्वल टू तो ये वन बाय टू दिया ही है और ये वाला फोर इस पर डाल देंगे, है ना। तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा x, x इक्वल टू क्या बोलते हैं, जब दो के पावर चार कितना होता है, दो के पावर चार होता है सोलह, तो ये एक बट्टा सोलह आपका आंसर हो जाएगा। एक्स का मान निकल गया कितना, एक बट्टा सोलह, ये आपका आंसर हो गया। इस तरह से क्वेश्चन इसको सॉल्व करना है।
एक क्वेश्चन और देख लेते हैं इसी का। जैसे ये रूट के एक्स के ऊपर रूट एक्स, रूट के उसके पावर रूट एक्स, उसके पावर रूट एक्स, उसके पावर रूट एक्स, ऐसे करते करते आपको इन्फिनिटी तक गया है। इन्फिनिटी गया है, उसका वैल्यू दिया है जो इक्वल टू थ्री। तो आपसे पूछा जाए then x equal to what, यानी कि एक्स का मान क्या होगा। तो अभी एक से पहले एक क्वेश्चन आपको बताए थे। सबसे पहले ये रूट एक्स लिख लेना, रूट एक्स लिख लिए, और रूट एक्स का जहाँ जहाँ से स्टार्ट हुआ ये ये रूट एक्स का वैल्यू जो होता है आपको पता होता है, रूट एक्स का वैल्यू होता है one by two, one by two लिख लिए। इसके जगह पे वैल्यू दिया है थ्री, थ्री लिख लिए, और रूट एक्स का वैल्यू बताए थे आपको वन बाई टू होता है। ये वन बाई टू, ये one by two, one by four हो गया, ये थ्री हो गया। यहाँ से एक्स का वैल्यू निकालेंगे तो थ्री के पावर फोर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? थ्री के पावर फोर हो जाएगा, यानी कि आपको ये थ्री का पावर फोर कितना होता है, एट्टी वन होता है। ये आपका एक्स का वैल्यू एट्टी वन आंसर हो जाएगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। अब हम नेक्स्ट टाइप का क्वेश्चन देखते हैं, आपको देखने के एग्जाम में जरूर मिलेगा और मिलता ही है इस टाइप का क्वेश्चन। तो हम आपको वीडियो के स्टार्टिंग में ही बोल दिए थे, जो हमारे इस वाले वीडियो में क्वेश्चन वही रहेगा, टॉपिक वही रहेगा जो एग्जाम में आएगा। तो स्टार्ट करते हैं, ये क्वेश्चन कैसे सॉल्व करेंगे, ठीक। If p plus q equal to eight दिया है, then P Q six दिया है, find the value of P Q plus Q का क्यू, इसका वैल्यू आपको पता करना है। कैसे पता करेंगे? तो पी क्यू प्लस क्यू का क्यूब, यानी कि A cube plus B cube का जो फार्मूला होता है, यही फार्मूला पे इसको सोल्व करना है। तो इसका फार्मूला क्या हो जाएगा, पी क्यू प्लस क्यू का cube, P Q plus cube का क्यूब, इसका हो जाएगा आपको formula P plus Q, P plus Q into P plus Q का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक, और माइनस थ्री पी क्यू, ये हो गया। इसको इस फॉर्मूला पर बैठा देना। P plus Q का वैल्यू आपको क्वेश्चन में दिया है एट, ठीक। इसके बाद P plus Q का स्क्वायर है, यानी कि एट का स्क्वायर करना है, एट का क्या करना है, स्क्वायर कर, माइनस थ्री पी क्यू, यानी कि थ्री तो है ये, और P into Q का वैल्यू कितना है, P into Q का वैल्यू है सिक्स, थ्री इंटू सिक्स, बस हो गया, कर लो सोल्व। ये एट हो गया, आठ का स्क्वायर होता है चौंसठ, माइनस क्षेत्रिक अठारह, यानी कि छः को तीन से गुना करेंगे तो ये अट्ठारह हो जाएगा, और इसको इसमें से माइनस करेंगे तो तो इसको जो है चौंसठ में से अठारह माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा आठ इंटू चौंसठ में से अठारह माइनस करेंगे कितना होगा, छियालीस, यानी कि फोर्टी सिक्स। इस दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री सिक्सटी एट आपका आंसर हो जाएगा। इस टाइप का क्वेश्चन है, है ना। ये क्वेश्चन आपको एग्जाम में जरूर देखने को मिलता है, क्यूब, क्यूब निकालने वाला। इसमें एक दो क्वेश्चन और देख लेते हैं ताकि आपका क्यूब का कंसेप्ट क्लियर रहेगा। इसी में एक क्वेश्चन और देख लिए हैं, अगर p plus Q बराबर छः है और p into Q Q का वैल्यू आपको चार है तो p का q plus q का क्यूब का मान आपको ज्ञात करने के लिए बोला जा रहा है। तो कैसे बता मान ज्ञात करेंगे? तो मान ज्ञात करने के लिए आपको क्या करना है, वही फार्मूला जो अभी हम लोग लिखे हैं, p का q plus q का q बराबर फार्मूला होता है p plus q होता है इंटू p plus Q का स्क्वायर होता होता है माइनस थ्री पी क्यू होता है होता है। ये हो गया फार्मूला। P plus Q क्या वैल्यू दिया है छः, और यहाँ पे P plus Q का स्क्वायर है यानी कि छः का स्क्वायर कर देंगे माइनस थ्री, और P into Q का वैल्यू दिया है आपको फोर, तो ये लो कर लो, हो गया सोल्व। छः का स्क्वायर छत्तीस होता है और माइनस चार तिया बारह यानी कि तीन चौका बारह यानी कि बारह माइनस करेंगे तो छः गुने चौबीस हो जाएगा, और इसका वैल्यू जो है दोनों को सोल्व करेंगे छः चौका चौबीस, छः दूना बारह एक सौ, मतलब एक सौ चौवालीस इसका आंसर हो गया। ये अब हम रूट वाला क्वेश्चन आपसे हम लोग सीखेंगे अभी, है ना। इससे पहले चार टॉपिक देख लिए थे, अब ये टॉपिक देखते हैं हम लोग। और इसमें जो है आपको जो क्वेश्चन है, सबसे पहले आप क्वेश्चन देखोगे रूट पच्चीस का मान क्या होगा, तो आप बोलोगे सर मजाक कर रहे हैं, रूट पच्चीस का मान क्या होगा, कोई बता सकता है रूट पच्चीस का मान पाँच होता है। चलो ठीक है, आपका हम बात मानते हैं। उसी तरह से हम आपको पूछेंगे रूट छब्बीस का मान कितना होगा, बोले सर ये तो बेइज्जती वाला बात हो गया, हम बेइज्जती कर रहे हैं, चलिए हम पच्चीस का बता दिए तो आप छब्बीस का पूछ लिए, हम बेइज्जती कर रहे हैं, कैसे सॉल्व करेंगे इसको। इसको सॉल्व करने का ट्रिक है, इसको जैसे कभी भी एग्जाम में आपको सीधा रूट वाला क्वेश्चन नहीं देगा। सीधा रूट वाला सबको पता है, एग्जामिनर को भी पता है, वो आपको क्या बोलते हैं आप याद करके आए होंगे या तो आपको निकालने का तरीका पता है, लेकिन ये जो और टाइप कराता है ये आपको एग्जाम में दिया जाता है। तो चलिए आपको हम ये वाला रूट आप सॉल्व करना सिखाते हैं, रूट छब्बीस का मान कितना होगा। तो आपको क्या करना है, रूट छब्बीस पूछ रहा है तो ऐसा संख्या निकालना है जो उसके नज़दीक का रूट होता होगा। जैसे पाँच का रूट नज़दीक का कौन सा होता है, पच्चीस होता है, तो इसको ऐसे कर लेंगे पच्चीस, और कितना बच गया है, पच्चीस एक छब्बीस, यानी कि एक बच गया है, एक प्लस में लिख लेंगे, ठीक। ये पच्चीस प्लस एक हो गया। आपको पता है रूट पच्चीस जो है किस संख्या का मान है, मतलब किस संख्या का मान रूट पच्चीस होता है, तो ये पाँच हो गया और प्लस एक, इसको इस तरह से लिख लेना है, ठीक, पाँच प्लस एक। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप में आपको ये करना है, जो ये जो फाइव है इसको डबल करके इसके नीचे लिखना है। तो फाइव है, इसको डबल करेंगे तो दस होगा, एक बट्टा इसके नीचे बोले थे तो एक नीचे लिख दिए, ठीक। तो आपको पता है जो वन बाय टेन जो होता है, यदि इसको तोड़ेंगे भिन्न में, भिन्न से तोड़ेंगे पॉइंट में दशमलव में, तो ये वन दशमलव जीरो हो जाएगा, हो जाएगा। तो ये five point zero one zero ये हो जाएगा, इसको प्लस करेंगे तो फाइव दशमलव वन जीरो आपका आंसर हो गया। लो कर लो सोल्व। आपको क्या करना है, सबसे पहले नज़दीक का ऐसा कोई संग रूट निकालना है। नज़दीक का रूट इसका पच्चीस का था, उसका बाद जितना संख्या है उसको प्लस करके अलग कर लेना है। और यहाँ पे क्या करना है, ध्यान रखना है, इसको डबल करके नीचे लिखना है। एक दो क्वेश्चन और देखते हैं। आपसे पूछेंगे जो रूट पच्चीस का मान निकालना सीख गए, छब्बीस का सीख गए, सत्ताईस का कैसे निकालेंगे, तो रूट सत्ताईस का मान निकालने के लिए वही ट्रिक है। तो सबसे पहले नज़दीक का रूट देखेंगे, नज़दीक का रूट पच्चीस होता है और बच कितना जा रहा है, दो बच रहा है, ठीक। ये दो को हम लिख दिए, लिख दिए। तो रूट पच्चीस का किस संख्या का मान होता है, तो ये इसका हो मान हो जाएगा पाँच हो जाएगा। और ये क्या बोलते हैं, दो लिख दिए। इसको क्या करना बोले थे, इसको डबल करके इसके नीचे लिखना है। तो इसका डबल करेंगे तो पाँच दूना दस और इसके नीचे लिखेंगे और फिर इसको काटना है, काटना है तो ये कितना हो जाएगा, वन बाई फाइव हो जाएगा। वन बाई फाइव हो गया। वन बाई फाइव को, को पॉइंट में निकालेंगे तो क्या होगा, जीरो पॉइंट टू जीरो, यानी कि five plus zero point two zero आपका, इसको हम प्लस करेंगे तो फाइव पॉइंट टू जीरो ये आपको आंसर हो गया। इसी तरह से हम लोग ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी एट का, ट्वेंटी नाइन का, थर्टी सेवन का, फोर्टी थ्री का, एट्टी फोर का, एट्टी सेवन का, मतलब ऐसा संख्या जिसका रूट हमको पता नहीं है, मतलब जिसका रूट प्रॉपर रूट नहीं होता है, है ना। जैसे पच्चीस का बोलेंगे तो पच्चीस का प्रॉपर रूट आप पाँच होता है, छब्बीस का बोलेंगे, छत्तीस का बोलेंगे तो छः होता है, उनचास का बोलेंगे तो आपको पता है सात होता है। लेकिन जिसका प्रॉपर रूट नहीं निकल रहा है उस संख्या को आपको इस ट्रिक के माध्यम से निकाल लेना है। और आपको हम एक क्वेश्चन दे दे रहे हैं, आप उसको कमेंट में बता दीजिएगा, रूट जो पचास है इसका मान बताइएगा आप कमेंट बॉक्स में, ठीक। हम आशा करते हैं जो आपको रूट वाला ये क्वेश्चन समझ में आया होगा, जो प्रॉपर रूट नहीं है।
चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। आज हम लोग <clears throat> अभी अब ये टॉपिक देखना है, इससे पहले हम चार पांच चार टॉपिक देख चुके हैं। तो अब हम देखेंगे जैसे कोई वैल्यू क्वेश्चन आपको एग्जाम में जरूर ये इस टाइप का क्वेश्चन देखने को मिल, मिलता होगा। आपको हम पहले ही वीडियो के स्टार्टिंग में ही बता देंगे, इस बेला वीडियो में आपको उसी टाइप का क्वेश्चन रहेगा जो आपको एग्जाम में ज़रूरत है या एग्जाम में आता है, है ना। तो स्टार्ट करते हैं। X plus one by x का मान दिया है सात, x square plus one by x square का मान क्या होगा। कुछ नहीं करना, इस टाइप का क्वेश्चन सोल्व करने के लिए एक्स स्क्वायर वाला मान पूछ रहा है, तो जिसका स्क्वायर वाला मान पूछ रहा है तो वो जो उस संख्या का एक्स का मान दिया हुआ तो उसको स्क्वायर कर देना। क्या कर देना, चुपचाप स्क्वायर कर देना है। जो संख्या आपका वैल्यू दिया है उस संख्या का वैल्यू को माइनस कर देना है। तो सात का स्क्वायर करेंगे तो उनचास होगा और माइनस सात करेंगे तो ये बयालीस इसका आंसर हो गया। लो हो गया सोल्व। इस टाइप का क्वेश्चन एग्जाम में कैंडिडेट अक्सर गलत कर देते हैं या सोल्व करने बैठते हैं तो इसको जो है या तो छोड़ देते हैं, है ना। और क्वेश्चन देख लेते हैं इससे रिलेटेड। ये क्वेश्चन देखते हैं, जैसे आपको x plus one by x का वैल्यू दिया है nine, x square plus one by x square का वैल्यू क्या होगा आपको पता करना है। कैसे पता करेंगे हम लोग, तो पता करने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको इसका स्क्वायर का करना है। किसका, जो नाइन वैल्यू दिया तो नाइन का स्क्वायर माइनस नाइन कर देंगे। नाइन का स्क्वायर होता है इक्यासी माइनस नाइन, ये सेवेंटी टू आंसर हो गया। अब हम लोग क्यूब वाले क्वेश्चन देखेंगे। ये स्क्वायर वाला क्वेश्चन हो गया, अब क्यूब देखेंगे। कौन सा क्वेश्चन देखेंगे, क्यूब से रिलेटेड। हम क्यूब वाला क्वेश्चन देखेंगे। जैसे x plus one by x का वैल्यू आपको छः दिया हुआ है, तो x cube plus one by x cube का वैल्यू आपसे पूछा जा रहा है। इस टाइप का सोल्व करने के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले आपका इसका क्यूब करेंगे। सिक्स का क्यूब कर दिया, माइनस सिक्स लिखेंगे, यहाँ तक तो सेम लिखेंगे जैसे स्क्वायर वाला में लिखते हैं, ऐसे ऐसे स्क्वायर वाला में निकालते थे, स्क्वायर निकल जाता था, है ना, इस स्क्वायर करके या इसके जगह पे स्क्वायर करते थे। तो और इसमें से क्यूब निकाल रहे हैं तो इसमें चुपचाप क्या करना है, थ्री क्यूब निकाल रहे हैं तो क्यूब का मतलब थ्री होता है, तीन से मल्टीप्लाई कर देना है। क्या कर देना है, तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो छः का क्यूब कितना होता है, छः का क्यूब होता है दो सौ सोलह, और ये छः को तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो अठारह, दो सौ सोलह में से अठारह माइनस करेंगे तो आपको वन नाइन्टी एट आपका आंसर हो जाएगा। एक दो क्वेश्चन और देख लेते हैं, आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। देखते हैं ये क्यूब वाला क्वेश्चन कैसे सॉल्व होगा। X plus one by x का वैल्यू दिया है आपको nine, x cube plus one by x cube का वैल्यू आपसे पूछ रहा है, तो ये वैल्यू आपको पूछ रहा है तो कैसे सॉल्व करेंगे। इसको सॉल्व करने के लिए हम बताएंगे सबसे पहले नाइन का क्यूब कर लीजिए, नाइन लिख लीजिए। क्यूब निकालना है तो क्यूब की जगह थ्री होता है, थ्री लिख लीजिए। नाइन का क्यूब होता है आपको सात सौ उनतीस और नौ को तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो होगा आपको सत्ताईस, और सात सौ उनतीस में से जब सत्ताईस माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा सात सौ दो आपको आंसर हो जाएगा हो जाएगा। समझ में आ गया। ये आपको क्वेश्चन एग्जाम में ज़रूर देखने को मिलता है, इस टाइप का क्वेश्चन क्यूब वाला अक्सर देखने को मिलता है। एक आदमी क्यूब वाला क्वेश्चन और कर लेते हैं, तब आगे क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। ये क्वेश्चन है x plus one by x का वैल्यू एट दिया है, x cube plus one by x cube का वैल्यू निकालना है। तो हम क्या किए थे, आपको एट का क्यूब करना है, एट इंटू क्यूब निकालना है तो थ्री करना है। एट का क्यूब होता है आपको कितना होता है, एट का क्यूब पाँच सौ बारह होता है, माइनस आठ को तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये चौबीस होगा। तो पाँच सौ बारह में से चौबीस यदि हम माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा चार सौ अट्ठासी आपका आंसर हो। आ, हम आशा करते हैं जी ये क्यूब वाला क्वेश्चन आपको समझ में ज़रूर आया होगा और आप एग्जाम में सही सही करके आएंगे और अपना ये इस क्यूब वाला क्वेश्चन का पॉइंट जरूर लेके जाएंगे। इसी वीडियो में आपको थोड़ा सा मल्टीप्लिकेशन ट्रिक बता देते हैं, ताकि आप जो एग्जाम में जो क्वेश्चन करते हैं तो वो आपका क्वेश्चन स्पीड से हो। यदि आपका मल्टीप्लिकेशन सही रहेगा, प्लस करने का तरीका आपका सही रहेगा, तो आपका क्वेश्चन जो है स्पीड से होगा। क्वेश्चन स्पीड से होगा तो आपका टाइमली सारा क्वेश्चन सॉल्व हो सकता है। तो आपको हम इस जो मैथ का सीरीज इसमें टॉपिक बता रहे हैं उसमें थोड़ा एक मल्टीप्लिकेशन का टॉपिक ऐड करके और आपको फास्ट करने का तरीका बताते हैं। कैसे करते हैं इस टाइप का मल्टीप्लिकेशन। जैसे अड़तालीस को बयालीस से आपको मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो आप तो आराम से ऐसे कर लीजिएगा, अड़तालीस को बयालीस से ऐसे मल्टी, लेकिन इसमें आपको टाइम लगेगा, कम से कम तीस से चालीस सेकेंड आपको टाइम लग जाएगा, हो सकता है तो एक मिनट भी लग सकता है। इस टाइप का क्वेश्चन करें, जैसे अंठानवे को बानवे से है, अंठानवे को बानवे से आपको इस तरह से मल्टीप्लाई करेंगे, करेंगे ना, समय लगेगा, मल्टीप्लाई होगा, क्वेश्चन आंसर सही आएगा, लेकिन समय लगेगा। लेकिन एग्जाम में हमको समय का बचाना रहता है, जितना समय बचाते हैं उतना ज़्यादा क्वेश्चन होता है। तो देखते हैं ये क्वेश्चन कैसे इस टाइप का किस मल्टीप्लिकेशन आ जाएगा तो कैसे सोल्व करेंगे। सबसे पहले आपको क्या करना है, ये वाला, ये चार फर्स्ट वाला, ये इसका फर्स्ट वाला, ये दोनों को ये मल्टीप्लाई करेंगे और उसमें से एक को जोड़ देंगे। चार को चार से मल्टीप्लाई करेंगे कितना होगा, चार चौका सोलह, इसमें से एक चार जोड़ देंगे, एक चार जोड़ेंगे तो सोलह और चार बीस हो गया। अब उप इसका सेकंड वाला और इसका सेकंड वाला को मल्टीप्लाई कर देंगे तो आठ दूना सोलह, लो ये इसका मल्टीप्लिकेशन हो गया। मल्टीप्लिकेशन आपको ऐसे भी हो जाता है अड़तालीस गुने बयालीस, लेकिन समय लगता है, इतना आसानी से नहीं होता। अब ये इसी तरह नीचे वाला क्वेश्चन देखते हैं, छः को छः से मल्टीप्लाई करेंगे, छः चार छत्तीस, और इसमें से एक छः जोड़ देंगे, छत्तीस छः बयालीस हो गया।
और इसका दूसरा इसका दूसरा से मल्टीप्लाई कर देंगे, छः चौका चौबीस, ये लीजिए हो गया बयालीस सौ चौबीस, इसका आंसर हो गया। इसी तरह से और देखेंगे, जैसे आठ को आठ से मल्टीप्लाई करेंगे तो आठ को आठ से मल्टीप्लाई आठ एटी चौंसठ होता है, उसमें एक आठ जोड़ेंगे तो चौंसठ और आठ कितना हो जाएगा आपको बहत्तर हो जाएगा। कितना हो जाएगा? बहत्तर हो जाएगा। इसके बाद आठ को आठ से मल्टीप्लाई कर, आठ को ये इसका दूसरा वाला से इसका दूसरा वाला से मल्टीप्लाई करेंगे तो आठ को दो से मल्टीप्लाई करेंगे और दूना सोलह आंसर हो गया। लीजिए कर लीजिए, ये ऐसा मल्टीप्लिकेशन होता है। इस तरह से यदि आप मल्टीप्लिकेशन करते हैं एग्जाम में तो आपका समय बचत होता है। समय जब बचत होगा तो आपका ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व होगा। और देख लेते हैं, जैसे नौ को नौ से मल्टीप्लाई करेंगे कितना होगा, नौ नौ में इक्यासी और एक नौ जोड़ देना है, इक्यासी और नौ नब्बे हो गया। आठ को दो से मल्टीप्लाई कर देना है, आठ दो नौ सोलह हो गया। ये लीजिए आपका क्वेश्चन सॉल्व हो गया। मतलब ये आपका समय को बचाता है। इस टाइप का क्वेश्चन यदि आप एग्जाम में इस तरह से ट्रिक सॉल्व करते हैं तो ये तो खैर मल्टीप्लिकेशन था, थोड़ा हम सोचे जो एक लाइन में एक मिनट समय लेकर आपको बता दिया जाए। और नेक्स्ट टॉपिक शुरू करते हैं इसी बड़े वीडियो में लाइन है ना। आपको एग्जाम में इस टाइप का क्वेश्चन देखने को जरूर मिलता होगा। जैसे इसको बोलते हैं, इस वाला क्वेश्चन में आपको पता करना रहता है कौन सा सबसे बड़ा संख्या रहता है, कौन से बड़ा छोटा है, कौन कौन सबसे छोटा रहता है। ये आपको देखने को मिलता है। और ये क्या बोलते हैं, इसको अंश, ऊपर वाला को अंश बोलते हैं, नीचे वाले को हर बोलते हैं, ऊपर को अंश बोलते हैं, नीचे को हर बोलते हैं, ऊपर अंश नीचे हर होता है। तो आपको सोल्व करना ये थोड़ा दिक्कत होता होगा एग्जाम में, तो हम सोल्व करेंगे इजी ट्रिक से। कैसे सोल्व करेंगे, पच्चीस बट्टा अट्ठाईस, इसको इसमें से माइनस करेंगे, इसको प्रॉपर फ्रैक्शन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, प्रॉपर फ्रैक्शन। पच्चीस में से अट्ठाईस माइनस करेंगे तीन हो, मतलब ये होगा तीन। इसको इसमें से माइनस करेंगे तो छः होगा, इसको इसमें से माइनस करेंगे तो ये होगा आपको चार होगा। कितना होगा, चार होगा। और ये इसको इसमें से माइनस करेंगे तो ये बारह होगा। ठीक, तो सबसे पहले इसका अंतर निकाल लेंगे, इसका सबका अंतर निकाले, इसका अंतर तीन निकला, इसका अंतर छः निकला, इसका अंतर चार निकला, इसका अंतर बारह निकला। जो तीन छः चार और बारह निकला ना, इसका एलसीएम कर लेंगे। क्या कर लेंगे, एलसीएम। तो इसका एलसीएम जो होगा आपको बारह होगा। इसका एलसीएम आप निकाल के देखिएगा बारह ही होगा, है ना। आपको क्या करना है, ये बारह जो इसका एलसीएम हुआ, ये एलसीएम यहाँ पे भी आना चाहिए, यहाँ पे भी आना चाहिए, यहाँ पे भी आना चाहिए और यहाँ पे आना, तब ना ये सब बराबर होगा। तो इसको बारह बनाना है, ये एलसीएम बारह निकला है तो इसको बारह बनाना है। इस तीन को किससे मल्टीप्लाई करेंगे बारह, चार से। चलो चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बारह बन गया। तो उसी चार से इसको मल्टीप्लाई कर देना है तो ये हो गया एक सौ, और नीचे क्या हो जाएगा आपको जो रहेगा वो आपको लिख देना है, नहीं तो नीचे छोड़ दो, अभी नहीं लिखना, बस ऐसे देख लेते हैं, ठीक। पहले सॉल्व करते हैं तब बताएंगे नीचे का, है ना। ये देखो इसको बारह करना है तो क्या करेंगे, दो से मल्टीप्लाई करेंगे, दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो छः दूना बारह होगा, ये छः दूना दो, तो ये वाला दो से इसको मल्टीप्लाई करेंगे, एक तिरपन को दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा एक सौ छः हो जाएगा। और इसको क्या करेंगे मल्टीप्लाई तो बारह होगा, तीन से मल्टीप्लाई, तो ये तीन को इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा एक सौ तेईस। इसको बारह ये ऑलरेडी है तो सीधा इसको एक से मल्टीप्लाई करेंगे तो तिरानवे हो जाएगा, यानी कि इसको नाइन्टी थ्री। अब आप ही बताओ इसमें ये चार संख्या है, एक दो तीन चार, ये चार संख्या में सबसे बड़ा संख्या कौन है? तो बोलोगे सर ये वाला है, बिल्कुल। तो ये जो इकतालीस बाय पैंतालीस है ये आपका सबसे लार्जेस्ट नंबर है, सबसे लार्जेस्ट संख्या। समझ गए? आपसे पूछा जाएगा सबसे छोटा कौन है तो आप ही बताओ एक सौ, एक सौ छः, एक सौ तेईस और तिरानवे में सबसे छोटा कौन है, तो बोलोगे सर ये छोटा है, इसका फ्रैक्शन ये है, तो ये तिरानवे बाय एक सौ पाँच सबसे छोटा संख्या हो गया। तो आपको इस टाइप का एग्जाम में क्वेश्चन देखने को जरूर मिलेगा। इस टाइप का क्वेश्चन देखने के लिए आप ऐसे ही कर, पहले चेक कर लीजिएगा प्रॉपर फ्रैक्शन है कि नहीं। प्रॉपर मतलब जो होता है ऊपर में छोटा होना चाहिए, नीचे में बड़ा होना चाहिए, ऊपर में छोटा नीचे में बड़ा, ऊपर में छोटा नीचे में बड़ा, ऊपर में छोटा, इस तरह का रहेगा। तो सबसे पहले आपको अंतर निकाल लेना है, सबका अंतर निकाल लीजिएगा, अंतर निकाल के उसका एलसीएम कर लीजिएगा, जितना एलसीएम होगा वहाँ पे यहाँ पे लाने का कोशिश करिएगा। तो वहाँ पे लाने के इसको जैसे तीन था तो तीन को बारह बनाना था, तो कैसे चार से मल्टीप्लाई करें, वो जिससे मल्टीप्लाई किए हैं उसी से ऊपर वाला संख्या को मल्टीप्लाई करते लिखते जाइएगा, लिखते जाइएगा तो आपको जब लास्ट में खुद दिख जाएगा जो कौन सा बड़ा है संख्या है और कौन सा छोटा संख्या। और थोड़ा percentage का बेसिक देख लेते हैं। percentage का बेसिक यदि आपको पता रहता है तो आपको एग्जाम में जो है छोटा छोटा percentage निकालने के लिए काम आता है, है ना, जिससे आपका कैलकुलेशन फास्ट होता है। जैसे ये दिया है सत्तर का तीस percentage, सत्तर का तीस percentage क्या होगा, सत्तर का तीस परसेंट सबसे पहले ये जीरो को इधर से हटा देना है सीधा, आपको उतना भी नहीं करना है, ये पी, देखना है इधर वाले जीरो है इधर भी जीरो है, तो ये जो संख्या है इसको मल्टीप्लाई कर देना है। सात को तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो इक्कीस हो जाएगा, इक्कीस परसेंट, यानी कि आपका सत्तर का तीस परसेंट पूछेगा तो कितना होगा, इक्कीस होगा। कितना हो जाएगा, इक्कीस हो जाएगा। एक सौ दस का चालीस परसेंट पूछेगा तो देखना है इधर भी जीरो है इधर भी जीरो है, तो चुपचाप पीछे वाला संख्या जो है उसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो ग्यारह चौका चौवालीस हो जाएगा आंसर। एक सौ दस का चालीस परसेंट कितना होगा, चौवालीस होगा। आ रहा समझ में?
ये आपको ट्रिक सब काम आता है एग्जाम में, है ना। जैसे 150 का 50% बोल रहा है, इधर भी देख लेना जीरो है, इधर भी जीरो है, तो पीछे वाला संख्या जो है, ये पीछे वाला संख्या, इसको आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे, पंद्रह पच्चे पचहत्तर, लीजिए आपका आंसर हो गया ये, है ना। इसी तरह से 120 का आपका 60% पूछ रहा है, तो इधर भी जीरो है, इधर भी जीरो है, तो आपको पीछे वाला संख्या को क्या करना है, मल्टीप्लाई कर देंगे, तो बारह छक्के बहत्तर, इसका आंसर हो गया। इसी तरह से आपको इस वाला संख्या को भी आपको देखना है, इधर भी जीरो है, इधर भी जीरो है, तो 22 को 9 से मल्टीप्लाई करेंगे, तो 22 को 9 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 198 हो जाएगा। मतलब ये आपका एक तरह से कैलकुलेशन बूस्टर है, percentage हो गया, multiplication हो गया, डिवीजन, डिवीजन हो गया, ये सब यदि आपका कैलकुलेशन फास्ट रहता है तो आपको एग्जाम में कैलकुलेशन करने में आसानी होता है। हम आशा करते हैं कि आज के इस video में जितने भी टॉपिक पढ़ाया गया है ये आपको समझ में आया होगा, और जो भी टॉपिक पढ़ाया गया है वो आपको एग्जाम से रिलेटेड ही है। एग्जाम में कहीं ना कहीं आपको देखने को मिलता है, कहीं ना कहीं आपको वो क्वेश्चन आता है, किसी न किसी कारणवश आप एग्जाम में छोड़ देते हैं। जैसे इसको रूट अंडर एक्स के power root root x root x इस तरह से क्वेश्चन था, या इस टाइप का जितने भी क्वेश्चन था, है ना, तो वो आपको समझ में आ गया होगा। आज के बाद आप इस टाइप का जितना ट्रिक इसमें बताए हैं ये आपको क्वेश्चन नहीं छूटेगा और नहीं गलत करके आएंगे, सही करके आएंगे। और इसका नेक्स्ट टॉपिक को, इस टॉपिक जितना कवर कर लिए इस video में, उसके अलावा जितने टॉपिक बच रहा है सारा टॉपिक को हम लोग कोशिश करेंगे जो एक video में कवर करने के लिए, वो भी ट्रिक के माध्यम से। तो इससे जो है कैंडिडेट को आसान होता है रिवीजन करने के लिए। तो यदि आपको ये video अच्छा लगा तो अपने दोस्तों में शेयर करिए और सब्सक्राइब जरूर करिएगा, दोस्तों से भी सब्सक्राइब जरूर करिएगा, और दोस्तों में ज़रूर आपको इस चीज़ को आपस में डिस्कस करिएगा ताकि आपको एग्जाम में आसान हो जाए। Thank you for watching.